हेलो फैंड वेलकम टू मैं चैनल आज हम वीडियो पर वालनट फेस पैक के बारे में बात करते हैं इस फैस्टिव सीजन चहरे को इंस्टेट ग्लोइंग और खुबसूरत बनाने के लिए महंगी क्रीम या फेस पैक का इस्तमाल करने के पजाए घर पर आसानी से वालनट फेस पैक तयार कर सकते हैं वालनट यानि अक्रोट में मौजूद एंटी अक्सिडेंट और ओमेगा थ्री फैटी एसिट हार्ट हेल्थ या ओवर ओल हेल्थ के साथ हेल्दी स्किन पाने के लिए भी इस्तमाल किये जाते हैं वालनट इसकिन को सभी जरूरी निउट्रेशन प्रडक्ट बनाने में किया जाता है अक्रोट में मौजूद एंटी अक्सिडेंट इसकिन से गंदगी निकाल कर नैचरली ग्लोइंग और हेल्दी बनाते हैं फेस्टिवल पर खुबसूरत निखार के लिए वालनट और हनी फेस पैक बना सकते हैं इसकिन को हाइडरेट और मौसराइस करने के लिए शेहद का इस्तमाल काफी कारगर माना जाता है शेहद और अक्रोट से बना फेस पैक चहरे की ड्राइनेस को खत्म कर चहरे को नैचरली ग्लोइंग और जमा बनाये रखने में मदद करता है यह फेस पैक बनाने के लिए सबसे पहले एक बड़ा अले ऑईल भी डाल सकते हैं अक्रोट के पॉडर से फेस पैक बनाकर उसे चहरे पर किसी ब्रेश की मदद से लगा ले और 15 मिनट के लिए सूखने के लिए छोड़ दें फेस पैक सूखने के बाद चहरे को अच्छे से स्क्रब करते हुए ठंडे पानी से साफ कर ले आप चा इसको निकाल कर चहरे को इंस्टेंट ग्लोइंग बनाने का काम करता है अक्रोट ब्लड फ्लो को बहतर करता है और चहरे को ग्लोइंग बनाता है इसके इस्तमाल के लिए दही और अक्रोट का फेस पैक बनाने के लिए दो बड़े चमच दही में एक बड़ा चमच अक्रोट पौडर डाल कर अच्छे से मिक्स कर लें दही और अख्रोट के फेस पैक को चहरे पर लगभग 20 मिनट के लिए लगा रखें फेस पैक सूखने के बाद चहरे को गुंगने पानी से साफ कर लें